Hello friends, इस वीडियोस में मैं आप लोग को लाइव सेशन दिखाऊंगा Income Tax Return फाइलिंग करने का। तो सबसे पहले आपको जो जाना है वो गूगल क्रोम पे जाना है और इनकम टैक्स की साइट ओपन करना है। तो चलिए गूगल क्रोम पे चलते हैं। यहाँ हमने गूगल क्रोम पे आ गए और यहाँ पे साइट्स हमको ओपन करना है, www.incometaxgov.in की साइट ओपन करनी है, राइट। तो मैंने ये साइट्स ओपन किया एंड इसको मैं ओपन करूंगा। ये इनकम टैक्स की साइट्स ओपन हो चुकी है। आपको प्रेस करना है, यहाँ लॉगिन पे जाना है, राइट। आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे यूजर आईडी डालना है, अपना यूजर आईडी में अपने पैन नंबर्स को डालने हैं। पे कंटिन्यू क्लिक करेंगे। कंटिन्यू क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पासवर्ड डालना है एंड मैंने यहाँ पासवर्ड भी पुट कर दिया है गाइस। पासवर्ड आपको डालने हैं एंड यहाँ पे please confirm your secure access message पर टिक साइन करना है एंड कंटिन्यू करना है, राइट। आप इसको कंटिन्यू करेंगे एंड यहाँ पे आप देख पा रहे हैं फॉर असेसमेंट ईयर 22-23 आपको क्या करना है, इसको फाइल now पे क्लिक करना है। <clears throat> फिर यहाँ पे पूछ रहा है सेलेक्ट the assessment year, आपको कौन से असेसमेंट ईयर्स का फाइलिंग करना है Income Tax Return, तो आपको करेंट ईयर 22-23 असेसमेंट ईयर्स का आपको फाइलिंग करना है। जो अभी करेंट ईयर हमारा चल रहा है 21-22, तो उसका असेसमेंट ईयर 22-23 का आपको फाइल करना है। यहाँ पूछ रहा है ऑनलाइन या ऑफलाइन, तो हम लोग ऑनलाइन भरेंगे और ऑनलाइन पे करने के बाद यहाँ पे हम कंटिन्यू क्लिक करेंगे, राइट। अब यहाँ पे ये बोल रहा है कि आप रिज्यूम फाइलिंग, हालांकि मैंने बहुत से पार्ट्स भर चुके हैं इसके, बट आपको मैं स्टार्ट न्यू फाइलिंग करके सारी चीजें, यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है स्टार्ट न्यू फाइलिंग पे क्लिक करके मैं आपको स्टार्टिंग से फिर से रिफ्रेश आपको दिखाऊंगा। <clears throat> यहाँ हमने क्लिक किया एंड अब यहाँ पूछ रहा है कि वो जो एसएससी वो इंडिविजुअल है कि HUF है अदर्स है, तो हमने इंडिविजुअल पे टिक किया है। इंडिविजुअल पे टिक करने के बाद आपको कंटिन्यू प्रेस कर देना है, राइट। आप कंटिन्यू प्रेस करेंगे and select the ITR form यहाँ बोल रहा है। तो जो मेरा क्लाइंट है वो एक एडवोकेट है, उनका बिजनेस एंड प्रोफेशन से इनकम है एंड प्रिजम्पटिव टैक्सेशन स्कीम वो अडॉप्ट कर रहे हैं, तो वहां पे 44 ADA लगता है और उसके लिए जो ITR form होता है वो ITR 4 होता है, राइट। तो मैं यहाँ पे ITR 4 select कर लूंगा, ITR 4 select करूंगा and proceed with the ITR 4 पे मैं क्लिक कर दूंगा, राइट। एंड यहाँ पे 3 स्टेप्स होते हैं। First step is validate your returns, second confirm your returns and third one is verify and submit your returns. तो यहाँ पे हम लोग let's get started यहाँ क्लिक करेंगे। अब यहाँ पूछा है please answer the following questions to proceed further, कि आप रिटर्न क्यों भरना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया है taxable income is more than the basic exemption limit, अगर बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट है से ज्यादा है, जो 2,50,000 बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट है उससे ज्यादा है तो इस पर टिक करना है, राइट। फिर उसके बाद यहाँ कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं, filing return income due to Fulfilling any one or more below the mentioned condition as per 7th proviso. तो आपको जो भी रीजंस है जिसकी वजह से आप ITR भर रहे हो, जैसे ये मेरे क्लाइंट के केस में इनका टैक्सेबल इनकम 2,50,000 से ज़्यादा है, तो मैं इस पर क्लिक करूंगा एंड यहाँ पे मैं कंटिन्यू कर दूंगा, राइट। कंटिन्यू बटन पे मैं क्लिक करूंगा। मैसेज आ रहा है guys, we have prefilled your return based on information available with the income tax department, please confirm that the details in each sections are correct to proceed. तो उन्होंने प्रीफिल्ड, उनके पास जो भी डिपार्टमेंट के पास इंफॉर्मेशन था उसके बेसिस पे उन्होंने आपके सारे इंफॉर्मेशन को फिल्ड कर दिया है। बस आपको क्या करना है, कंफर्म करना है। तो मैं ओके करूंगा, ओके राइट। तो जैसे एक एक ऑप्शंस पे हम लोग चलते जाएंगे। जैसे फर्स्ट ऑप्शन दिख रहा है पर्सनल इंफॉर्मेशन, इसको आप बस ओपन करना है इसको, एंड आपको चेक कर लेने हैं कि सारी इंफॉर्मेशन जो डिपार्टमेंट के थ्रू भरी गई है, है ना, आपके डेटाबेस के बेसिस पे वो ओके है कि नहीं है। आप इसको चेक करेंगे। जैसे मैंने चेक किया और ये सारी इंफॉर्मेशन फाइन है, भरे हुए हैं, ओके है, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ नीचे कंफर्म कर दूंगा, राइट। यहाँ पे मैं कंफर्म कर दूंगा। यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है whether this return is being filed by a representative assessee, yes और नो, तो मैं यहाँ नो कर दूंगा। <clears throat> And साथ ही साथ यहाँ पे पूछ रहा है कि ये जो बैंक डिटेल्स है, अगर कोई रिफंड वगैरह है तो ये बैंक डिटेल्स आपको यही रखने हैं। आप अगर सेलेक्टेड रिफंड, हमने उसी रिटर्न को रखा, उसी बैंक अकाउंट डिटेल्स को हमने सेलेक्ट किया है, मतलब चूज किया है, तो हम उसको ओके कर देंगे, राइट। तो ये आप देख पा रहे हैं, ये ऑप्शंस हो गया हमारा कंफर्म। यहाँ जैसे ही इसको हमने कंफर्म किया, यहाँ पे आपको कंफर्म का ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है। फिर सेकंड नंबर आता है आपका gross total income. Gross total income पे आप क्लिक करिए। जैसा कि डिपार्टमेंट बता रहा है कि ग्रॉस टोटल इनकम कुछ भी नहीं है, बट हमारे पास जो डेटा है हमारे क्लाइंट का, उसके बेसिस पे हम लोग ये इनकम को फीड करेंगे। चूंकि इनका ये एडवोकेट है एंड इनका एक इनकम जो है वो लीगल प्रोफेशन से है, राइट, जो कि बिजनेस प्रोफेशन से इनकम आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सैलरी इनकम कुछ भी नहीं है, तो मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं भरूंगा सैलरी इनकम वगैरह। एंड मैं यहाँ पे सैलरी इनकम कुछ नहीं है तो मैं यहाँ पे कंटिन्यू कर दूंगा। फिर नेक्स्ट आता है आपका income from house property. Income from house property, इनका इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी कुछ भी नहीं है, मैं छोड़ दूंगा। Income from business and professions, यहाँ पे मैं ऐड डिटेल्स पे क्लिक करूंगा क्योंकि इनका बिजनेस प्रोफेशन से रिलेटेड इनकम है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो एक ऑप्शन आ रहा है business profession and goods carriage, ठीक है। तो मैं यहाँ प्रोफेशंस पे क्लिक करूंगा क्योंकि इनका एडवोकेट है ये एंड इनका एक जो इनकम है वो प्रोफेशंस के थ्रू है, राइट। और यहाँ पे राइट, यहाँ पे जो ऑप्शन आ रहा है, हमने बिजनेस कोड ले लिया, लीगल प्रोफेशन, राइट, प्रोफेशनल इनका इनकम है लीगल प्रोफेशन से। और यहाँ पे ग्रॉस रिसीट फीड करना है। एक्चुअली ये जो सेक्शंस अप्लीकेबल होता है वो 44 ADA sections applicable होता है, जो कि ये बोलता है कि अगर आप कोई प्रोफेशन, स्मॉल प्रोफेशन से इनकम अगर कोई अर्न कर रहे हैं तो उसका 50% मिनिमम आपको ग्रॉस रिसीट का इनकम प्रेज्यूम करना पड़ेगा, राइट। तो हम लोग ठीक है उसी बेसिस पे प्रेज्यूम करके करेंगे। अब यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे इनके जो ग्रॉस रिसीट है, जो मेरे पास डेटा है कि इनके जो ग्रॉस रिसीट्स है, इनकी टोटल ग्रॉस रिसीट 8,10,535 है। तो मैं यहाँ पे 8,10,535 पुट कर दूंगा, ग्रॉस रिसीट 8,10,535, ओके। और इनका इनकम जो है इससे मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, हमने इनकम इसका बना रखा है। यहाँ पे जो इनकम फ्रॉम प्रोफेशंस है वो है 4,10,575। तो मैं यहाँ 4,10,575 कर दूंगा, 4,10,575, फाइन, ओके। एंड यहाँ पे ऐड बटन पे मैं क्लिक कर दूंगा, फाइन। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इनकम फ्रॉम बिजनेस प्रोफेशन से 4,10,575 अमाउंट यहाँ पे इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है। इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस में जाएंगे, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस, इनके और क्या क्या इनकम हमने किया है, और इनके है जो इनकम है वो इंटरेस्ट इनकम है, कितना है 222.5, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इंटरेस्ट इनकम जो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस में आएगा ये ऐड डिटेल्स करेंगे। तो जो फर्स्ट ऑप्शन है, do you have interest income from saving bank accounts in India, yes करेंगे इस पर। और यहाँ पे जो इनका इंटरेस्ट इनकम है जो मैंने बैंक की स्टेटमेंट से चेक किया है उसके बेसिस पे मैं यहाँ पे इंटरेस्ट इनकम इनका पुट कर दूंगा, राउंड ऑफ फिगर ले लेता हूँ मैं, ओके। और इनके कोई अदर्स इनकम ऐसे नहीं है सच, तो मैं यहाँ से कंटिन्यू कर दूंगा, ओके। अब इनके टोटल्स जो इनकम्स दिख रहे हैं वो कितने दिख रहे हैं, ग्रॉस टोटल इनकम अगर आप देख पा रहे हो 4,10,797 रुपीज इनके ग्रॉस टोटल इनकम आ रहे हैं, जो कि इतने ही है। हमने एक्सेल सीट्स में, एक्सेल्स में देखूंगा तो 4,10,797 रुपीज 50 पैसे, 550 पैसे का राउंड ऑफ है, मतलब ये हमारा ग्रॉस टोटल इनकम ओके आ गया। एंड यहाँ पे मैं कंफर्म कर दूंगा।
फिर नेक्स्ट ऑप्शन पूछ रहा है disclosures and exempt income. Disclosure and exempt, कोई अगर एग्जेम्प्ट इनकम है डिस्क्लोज करना है तो आप यहाँ पे डिस्क्लोज करेंगे। कोई एग्जेम्प्टेड इनकम मतलब आपके पास कोई ऐसे इनकम है जो एग्जेम्प्ट है, टैक्स से छूट है उसका, है ना। तो यहाँ पे कुछ ऐसा ऐसा इनका इनकम नहीं है, तो मैं यहाँ पे सिंपली ओपन करके इसको कंफर्म कर दूंगा कि कुछ भी इनका डिस्क्लोजर्स ऐसा इनकम नहीं है। फिर वो आता है टोटल डिडक्शंस, कितना आता है total deductions, it's section 80C to 80U के थ्रू जो भी डिडक्शंस आपको मिलते हैं, अगर वो आपके पास कोई भी डिडक्शन है तो आप उसका डिटेल्स यहाँ पे पुट करेंगे। यहाँ पे इस केस में इनके पास 80C का डिडक्शंस है 8,500 ट्यूशन फीस इन स्कूल्स, अपने बच्चे को ट्यूशन फीस दिया हुआ 8,500, जिसका डिडक्शन 80C में हम लोग लेंगे। तो यहाँ पे मैं ये पुट करूंगा आपका डिडक्शन 80C के तहत। तो यहाँ पे मैं रेफर सेक्शन 80C yes करूंगा और यहाँ पे मैं अमाउंट डाल दूंगा, जैसा कि हमारे पास डेटा है 8,500, तो यहाँ मैं पुट करूंगा 8,500 और कुछ भी नहीं है। मैं कंटिन्यू बटन पे क्लिक करके इसको कंटिन्यू करूँ। टोटल डिडक्शन 8,500 यहाँ पे शो हो रहा है, total deduction 8,500 confirm. Now you can see कि यहाँ पे ये सारे ऑप्शंस ये कंफर्म हो गए। यहाँ पे टोटल डिडक्शन भी 8,500 दिख रहा है। टैक्स पेड कितना है, जीरो, इन्होंने कोई भी टीडीएस नहीं कटा है इनसे अभी तक कोई टैक्स पेड इन्होंने नहीं किया है या तो कोई टीडीएस नहीं कटा है, तो टैक्स पेड जीरो दिख रहा है, it's okay, कोई दिक्कत नहीं है, टैक्स पेड जीरो है, कोई इश्यूज नहीं है। सो एंड इसको ओपन करेंगे एंड इसको हम लोग कंफर्म कर देंगे कि ठीक है, इनके कोई भी टैक्स इन्होंने पेड नहीं किया है। तो ये कंफर्म किया ये पोर्शन हमने, ओके। तो टैक्स डिडक्शंस भी कंफर्म हो गया, टैक्स पेड भी कंफर्म हो गया, टैक्स लाइबिलिटीज इनकी जीरो दिख रही है, कोई दिक्कत नहीं है, इसको भी हम लोग कंफर्म कर देते हैं क्योंकि इनकी टैक्स लाइबिलिटी जीरो है, कोई भी टैक्स नहीं आ रहा है, क्योंकि सेक्शन 87A में रिबेट मिल जाता है इनके ऊपर, जो भी इनके टैक्स हैं उस पर रिबेट मिल जाएंगे 12,500 तक, तो इनकी टैक्स लाइबिलिटी जो रहेगी वो ये रहेगी। अगर आप कंप्यूटेशन देखना चाह रहे हो कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स का, तो आप देख सकते हो tax payable on the total income 7,615, 7615 आ रहा है इनका total tax payable on total income 7,615 and rebate इनको मिल रहा है सेक्शन 87 जो 12,500 तक मिलते हैं, ये टोटल रिबेट मिल जा रहे हैं और इनके ऊपर कोई भी टैक्स की लाइबिलिटीज नहीं आ रही है। ओके, आप इसको कंफर्म कर दीजिए, मैंने कंफर्म कर दिया और ये सारे इंफॉर्मेशन हो गए। एंड आपको क्या करना है, टैक्स लाइबिलिटी भी आपने कंफर्म कर दिया। अब आपको यहाँ पे प्रोसीड बटन पे प्रेस करना है।
यहाँ एक मैसेज आ रहा है you need to make a payment of 0, कुछ भी पेमेंट करने की जरूरत नहीं है आपको। यहाँ प्रीव्यू रिटर्न्स का ऑप्शन आ रहा है, आप प्रीव्यू रिटर्न्स पे क्लिक करिए एंड बोल रहा है preview and submit your return. तो एक बार आप प्रीव्यू कर लीजिए सारी इंफॉर्मेशन को एंड उसके बाद प्रोसीड टू प्रीव्यू पे आप क्लिक करिए। आप यहाँ से प्रीव्यू कर सकते हैं अपने सारे रिटर्न्स को, सारे इन्फॉर्मेशन को प्रीव्यू कर सकते हैं। तो मैंने प्रीव्यू कर लिया है, सारे इन्फॉर्मेशन ओके हैं एंड मैं इसको सबमिट करूँगा। Proceed to validation, proceed to validation. क्या बता रहा है यहाँ, validation successful, proceed to verification पे जाएंगे एंड इस पे मैं वेरिफिकेशन पे क्लिक करूंगा। अब यहाँ पूछ रहा है e verify now, e verify later and verify via ITR 5। तो मैं इसको अभी ई वेरीफाई now पे क्लिक करूंगा एंड यहाँ पे लास्ट में आएगा कंटिन्यू और इस पे मैं क्लिक करूंगा। यहाँ पूछ रहा है I would like to verify using the OTP on the mobile number registered with the Aadhaar. Yes, मैं आधार से जो लिंक्ड मोबाइल है उस पर OTP चाहता हूँ एंड यहाँ पे फिर मैं कंटिन्यू करूँगा। यहाँ पे जनरेट आधार OTP option click करेंगे तो ये हमारे रजिस्टर्ड हमारे जो मोबाइल नंबर्स है उस पर एक OTP आएगा और वो OTP fit करना पड़ेगा, राइट। तो मैं अपने क्लाइंट से OTP मांग के यहाँ पे फिट कर लेता हूँ। दोस्तों ये OTP मैंने फिट कर दिया यहाँ पे एंड इसको मैं वैलिडेट करूंगा एंड यहाँ पे एक मैसेज आ रहा है confirm your submissions और कंफर्म एंड यहाँ एक मैसेज आया you have successfully filed and verified your return. Return हमारा सक्सेसफुली फाइल्ड हो गया एंड वेरीफाइड हो गया, राइट। अगर आपको डाउनलोड रिसीट, इसका जो एक्नॉलेजमेंट नंबर है अगर उसको डाउनलोड करना है तो आप उस पर क्लिक करेंगे और ये एक्नॉलेजमेंट नंबर आपका डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे आप इसको ओपन कर सकते हैं और अपने एक्नॉलेजमेंट को आप यहाँ पे प्रिंट निकाल सकते हैं और अपने पास रख सकते हैं कि भाई हमने Income Tax Return फाइल कर दिया। रिटर्न फाइल करते समय कुछ सावधानियां हमें बरतनी चाहिए गाइस, जो मैं आपको बता दूं। पहली चीज है ये कि जब भी आप Income Tax Return फाइल करिए तो 26AS, right, यहाँ पे आप ई फाइल पे जाके Income Tax Return पे जाके अपने व्यू फॉर्म 26AS जो ऑलरेडी हमने डाउनलोड करके चेक कर चुका था अपने क्लाइंट का, यहाँ पे आपको देख लेना चाहिए कि क्या किसी भी इनकम पे TDS कटा है क्या, या कोई इनकम पे अगर TDS कटा है तो वो इनकम कंपलसरी हो जाता है कि आपको अपने रिटर्न में शो करना कंपलसरी है।
एक और चीज़ जो यहाँ ऐड हुई है गाइस, यहाँ सर्विसेज में सेक्शन में जाके एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट पे आप जाके क्या कर सकते हैं, एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट को डाउनलोड कर सकते हैं अपने क्लाइंट का, और साथ ही साथ चेक कर सकते हैं उसमें कि क्या उसमें कोई ऐसे इनकम है क्या। आपको अपने इनकम को रिकंसाइल करना है कि आप जो इनकम भर रहे हैं और जो डिपार्टमेंट के रिकॉर्ड्स में है वो दोनों मैच कर रहा है कि नहीं मैच कर रहा है। ऑलरेडी हमने अपने क्लाइंट का 26AS और AIS दोनों को डाउनलोड करके चेक कर लिया था गाइस, है ना। आप उससे ज़्यादा इनकम दिखा सकते हो, लेकिन वो कोई भी आप ऐसा इनकम आप नहीं स्किप करोगे जो आपके AIS में या 26AS में दिख रहा है। कि आपको ये दो सावधानियां AIS and 26AS return file करने के पहले आप इन अपने इनकम को यहां से रिकंसाइल्ड मैच कर लेना है। सो I hope guys आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा ये लाइव सेशन देखने के बाद और क्या क्या सावधानियां आपको बरतनी है Income Tax Return file करते समय। So guys, thank you so much for watching this video.